नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आप देख सकते हैं कि यह एक बीपीएल का 20 इंच का सीआरटी टेलीविज़न है और इस पर एक प्रॉब्लम है जिसके बारे में आज मैं बात करने वाला हूं। तो दोस्तों इस पर समस्या क्या है, हम जैसे ही इसे पावर से ऑन करते हैं और दोस्तों आप देख सकते हैं हमारा ऑन तो हो चुका है, लेकिन जैसे हम इसे स्टैंड बाय से रिलीज करते हैं तीन से चार सेकंड के बाद हमारा दोस्तों फिर से यह स्टैंड बाय पोजीशन में हो जाता है। और जब हम DTH से वीडियो ऑडियो का केबल इस tv पर लगाते हैं तो दोस्तों इस पर डिस्प्ले पर किसी प्रकार का पिक्चर जो है दिखाई नहीं देता है, लेकिन इससे साउंड ज़रूर आता है। तो आज दोस्तों मैं इसी बारे में एक छोटा सा जानकारी देने वाला हूं कि अगर tv पर साउंड आ रहा है और tv स्क्रीन पर कुछ भी डिस्प्ले नहीं आ रहा है तो दोस्तों आप सबसे पहले क्या चेक करेंगे। अगर आपका tv पर साउंड आ रहा है और पिक्चर आपका बिल्कुल भी नहीं आ रहा है तो दोस्तों आपको सबसे पहले क्या चेक करना होगा, तो इस वीडियो को पूरा कंप्लीट देखिएगा। अगर आप दोस्तों एक नए मैकेनिक हैं तो आपके लिए यह वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो दोस्तों आपको सबसे पहले चेक क्या करना होगा, तो जैसे कि आप देख सकते हैं इस टेलीविज़न पर ये जो पावर सप्लाई है, तो दोस्तों आपको पावर सप्लाई के सेकेंडरी में डायोड के साथ एक कैपेसिटर आपका लगा होता है, जिसका वैल्यू होता है हंड्रेड म्यू एफ एक सौ साठ वोल्ट या कि फिर फोर्टी सेवन म्यू एफ एक सौ साठ वोल्ट। तो दोस्तों आपको क्या करना होगा कि उस कैपेसिटर के दोनों पिन पर आपको मल्टीमीटर का फ्राड लगाना होगा और आपको वहाँ स्टैंड बाय पोजीशन में करीब 120 वोल्ट के लगभग दोस्तों आपको वहाँ सप्लाई मिलना चाहिए। और आप देख सकते हैं कि हमें यहाँ चेक करने पर कहीं 15 वोल्ट, कहीं 13 वोल्ट, कहीं 6 वोल्ट मिल रहा है। तो दोस्तों इस पोजीशन में हमें सबसे पहले इस कैपेसिटर पर वोल्टेज चेक करना है। अगर हमें यहाँ वोल्ट प्रॉपर नहीं मिल रहे हैं तो सबसे पहले दोस्तों आपको क्या करना होगा, आपको इस पोजीशन में आउटपुट सेक्शन में जाने वाला जो सप्लाई है तो आपको कट कर देना है। इसके बाद ही दोस्तों आपको वोल्टेज चेक करना है। अगर आउटपुट वोल्टेज काटने के बाद भी अगर हमें पावर सप्लाई में सेम वोल्ट मिलता है तब दोस्तों इस पोजीशन में हमारा ये जो कैपेसिटर होता है तो उसे आपको बदल कर देखना होगा, जिसका वैल्यू होता है हंड्रेड म्यू एफ एक सौ साठ वोल्ट या कि फिर सैंतालीस म्यू एफ एक सौ साठ वोल्ट। तो अब दोस्तों मैं जो ओल्ड वाला फोर्टी सेवन म्यू एफ एक सौ साठ वोल्ट का कैपेसिटर लगा हुआ है इसे मैं ओपन करूँगा और आप देख सकते हैं दोस्तों कि इस पर जो पुराना वाला कैपेसिटर लगा हुआ था सैंतालीस म्यू एफ एक सौ साठ वोल्ट का, दोस्तों आप देख सकते हैं कि ऊपर से हमें सही दिख रहा है देखने पर, अधिकतर ये ख़राब हो जाता है तो ऊपर से दोस्तों फूल जाता है, लेकिन यह देखने पर सही लग रहा है। अब मैं इस पर एक हंड्रेड म्यू एफ एक सौ साठ वोल्ट का कैपेसिटर लगाऊंगा। और दोस्तों मैं अधिकतर केल्ट्रॉन कंपनी का ही कैपेसिटर यूज करता हूं। तो हम इस पर हंड्रेड म्यू एफ एक सौ साठ वोल्ट का एक नया कैपेसिटर लगा लेते हैं। और दोस्तों मैंने इस पर एक नया कैपेसिटर लगा दिया है।
अब इसके बाद हम इस कैपेसिटर को लगाने के बाद इसे फिर से पावर देकर चेक करेंगे कि जो हमारा वोल्टेज कैपेसिटर पर मिलना चाहिए तो दोस्तों हमें प्रॉपर मिल रहा है कि नहीं। तो मल्टीमीटर को हम डीसी रेंज में लगा लेंगे। और अब इसके बाद हमें एक बार फिर से इस पर वोल्टेज चेक करना होगा। तो दोस्तों मैं सबसे पहले इसे पावर दे देता हूँ। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि हमारा पावर इस पर आ चुका है। अब इसके बाद हम सबसे पहले कैपेसिटर पर मल्टीमीटर से वोल्टेज चेक करेंगे। तो दोस्तों आप देख सकते हैं करीब एक सौ सैंतीस के लगभग वोल्ट मिल रहा है, जो कि सही है। अभी यह स्टैंड बाय पोजीशन पर है। तो दोस्तों अब हम इसे स्टैंड बाय से रिलीज करेंगे। तो आप देख सकते हैं कि हमारा स्टैंड बाय से रिलीज हो चुका है। और अब दोस्तों हम tv स्क्रीन पर भी देख लेते हैं कि हमारा tv स्क्रीन पर जो डिस्प्ले है तो वह दिखाई देता है कि नहीं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि हमारा टेलीविज़न सही हो चुका है, हमारा टेलीविज़न ऑन हो चुका है और डिस्प्ले हमारा आ चुका है। इस प्रकार से दोस्तों अगर आपको टेलीविज़न पर फॉल्ट देखने को मिलता है, sound आता है लेकिन पिक्चर जो है बिल्कुल भी नहीं आता, तो दोस्तों इस पोजीशन में आपको इस प्रकार से फॉल्ट चेक करना है। अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करें। नमस्कार।